हेलो व्यूवर्स, आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ इफ्तार के लिए अलग अलग तरीके के चार स्नैक्स रेसिपीज़। इसमें हम बनाएंगे ब्रेड पकोड़ा, अंडा शामी, कैबेजी वड़ा, आलू प्याज के पकौड़े। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए रेसिपीज़ को, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। रेसिपीज़ देखने के बाद आपको रेसिपीज़ अच्छे लगे तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, कैसे लगे कि मुझे कमेंट कीजिए। मेरे चैनल को अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।
करने के लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए। आज हम सिंपल।
फर्स्ट ब्रेड पकोड़ा कैसा बनाते हैं देखेंगे।
स्लाइस ले ली हूँ। अभी ब्रेड स्लाइस को पानी में डिप करके निकाल लेंगे। यहाँ पे मैं एक बाउल में पानी ले ली हूँ। अभी पानी में ब्रेड को डिप कर देंगे। अभी हल्का सा निचोड़ के निकाल देंगे। ज़्यादा निचोड़ने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा निचोड़ लीजिए। ये सारे ब्रेड स्लाइस को इसी तरह हम पानी में डिप करके निचोड़ लेंगे।
अब ऐड कर देंगे एक छोटी कटी हुई प्याज, दो टेबलस्पून कटा हुआ कैरेट, एक टेबलस्पून कटा हुआ रेड कैप्सिकम, एक टेबलस्पून कटा हुआ येलो कैप्सिकम, एक टेबलस्पून कटा हुआ green capsicum, red yellow capsicum optional है। दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, तीखे के हिसाब से हरी मिर्च एडजस्ट कर सकते हैं। थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर लेंगे। और चाहे तो इसमें आपके मन चाहे सब्जियों को ऐड कर सकते हैं, कैबेज, कैलीफ्लावर, कोई भी आप मन चाहे वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं। अब ऐड कर लेंगे बेसन, दो से तीन टेबलस्पून बेसन ऐड कर लेंगे। एक से डेढ़ टेबलस्पून ये रवा है, यानी कि सूजी। सूजी के बदले में चावल के आटे को भी यूज़ कर सकते हैं। और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लीजिए। और क्लिप मिस हो गई फ्रेंड्स, सॉरी। अब ऐड कर देंगे टमाटो केचप एक टेबलस्पून जितना। ये ऑप्शनल ही है, आप नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ इसलिए डाल रही हूँ।
हाथ से ही मिक्स कर दूंगी। इसमें बिल्कुल पानी नहीं डालना है क्योंकि ये थोड़ा गीला ही रहेगा। हम ब्रेड पानी में भिगो के डिप करके ले लेते, तो इसी तरह हम अच्छा सा मिक्स कर देंगे। ये पकौड़ा बैटर बनके तैयार हो गया है। इसी तरह रहना है। देखो, जो हम राउंड बाल बनाएंगे तो राउंड बाल बनना है इसी तरह, तो परफेक्ट है ये। नेक्स्ट हम पकोड़े बना लेंगे। अब एक कढ़ाई ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। कढ़ाई में ऑयल ऐड कर देंगे डीप फ्राई के लिए।
अब ये ऑयल को गरम होने देंगे। अभी ऑयल गरम हो गया है। अब पकोड़े डाल लेंगे। इसके लिए फर्स्ट हम हाथ को गीला कर देंगे। अब ये इसी तरह पकौड़ी डाल लेंगे छोटे छोटे। जितने कढ़ाई में आते हैं उतने पकौड़ी ऐड कर लेंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम पे रख लीजिए। मीडियम टू हाई फ्लेम पे रख के हमें पकौड़ों को डीप फ्राई कर लेंगे। ऑलमोस्ट हम पकोड़े सारे लो टू मीडियम फ्लेम पे रख के डीप फ्राई कर लेंगे। बट ये पकौड़ी को हम हाई फ्लेम पे रख के डीप फ्राई कर देंगे। ये जल्दी ही फ्राई हो जाएंगे, बस चलाते रहिए। ये पकौड़ी फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसी तरह हम चलाते हुए ये पकौड़ी को फ्राई कर लेंगे। अब देख सकते हैं अच्छा सा कलर चेंज हो गई ही। अब ये पकौड़ी को निकाल देंगे ऑयल से। इसी तरह सारी पकौड़ी को भी हम डीप फ्राई कर लेंगे हाई टू मीडियम फ्लेम पे रख के। अब ये पकौड़ी को टिश्यू पेपर में निकाल लीजिए ताकि एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा। बनके तैयार हो गई ही टेस्टी ब्रेड पकोड़ा। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए।
अंडा शामी कबाब बनाना शुरू करेंगे।
लेंगे दो मीडियम साइज उबले हुए आलू, एक मीडियम साइज बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को अच्छे से बारीक काट लीजिए, नहीं तो आप ग्रेट भी कर सकते हैं। एक टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर। लाल मिर्ची पाउडर तीखे के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप ज़्यादा तीखा पसंद करेंगे तो हरी मिर्ची का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर ले ली हूँ। वन बाई फोर्थ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता, एक टीस्पून तिल। ये ऑप्शनली है, आप नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। ब्रेड क्रम्स, दो ब्रेड लेके मैं फ्रेश ब्रेड क्रम्स बना ली हूँ। स्वाद अनुसार नमक, शैलो फ्राई करने के लिए ऑयल, एक अंडा। अब चलो प्रोसेस देखेंगे। ग्रेटर लेके ये मोटे वाले हिस्से के साइड से अंडे को इसी तरह ग्रेट कर लेंगे। इसी तरह पूरे अंडों को ग्रेट कर लेंगे। ये अंडे ग्रेट हो गए हैं। नेक्स्ट आलू को भी इसी तरह ग्रेट कर लेंगे। अब चाहे तो आलू को मैश भी कर सकते हैं। देखो अब एक मिक्सर बाउल लेके इसमें ग्रेट किया हुआ अंडा और आलू, ये सारे इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे। प्याज, धनिया पत्ता, अदरक लहसुन पेस्ट, लाल मिर्ची पाउडर, गरम मसाला, स्वाद अनुसार नमक। नमक अपने हिसाब से डाल लीजिए डाल लीजिए। अभी अच्छा सा मिक्स कर देंगे।
देखो, इसी तरह अच्छा सा मिक्स करने के बाद अब शामी बना लेंगे। इसके लिए थोड़ा सा ऑयल ले लीजिए, हाथ को ग्रीस कर लेंगे ऑयल को, हाथों को थोड़ा सा ये मिक्सचर लेके को इसी तरह शामी का शेप दे देंगे। देखो, थोड़ा छोटा बड़ा कर सकते हैं। इसी तरह शामी बना लेंगे और एक बना के दिखाऊंगी। सेम प्रोसेस ही है, थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करके इसी तरह शामी बना लेंगे। इसी तरह पूरे शामियाँ बना लेंगे। अब एक बाउल या प्लेट ले लीजिए, इसमें अंडा फोड़ के डाल दीजिए, थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे और थोड़ा सा दूध डाल देंगे। डाल के अंडे को अच्छे से फेंट देंगे। देखो, अभी अंडे का बैटर रेडी हो गया है, ब्रेड क्रम्स रेडी है, शा, शामी भी रेडी है। अब थोड़े से ब्रेड क्रम्स निकाल के रख देंगे, ज़रूरत पड़ने पर यूज़ कर लेंगे। अभी ब्रेड क्रम्स में थोड़ी सी तिल ऐड करके अच्छा सा मिक्स कर देंगे। अब ये शामी को ये अंडे के बैटर में डिप कर देंगे। एक हाथ से हम ये अंडे के बैटर में डिप कर देंगे और दूसरे हाथ से ब्रेड क्रम्स में कोट कर लेंगे। इस, इसी तरह दो हाथ यूज़ करने से ब्रेड क्रम्स ख़राब नहीं होंगे। सेम प्रोसेस ही है, देखो इसी तरह बैटर में डिप कर देंगे और दूसरे हाथ से ब्रेड क्रम्स में कोट कर देंगे। इसी तरह पूरे शामियों को कोट कर लेंगे। ये पूरे कोट कर दी हूँ मैं। ये फ्रिज में एक 20 मिनट तक छोड़ देंगे ताकि अच्छा सा ब्रेड क्रम्स का कोटिंग अच्छा सा लग जाएगा। 20 मिनट के बाद अब शैलो फ्राई कर लेंगे। इसके लिए एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। पैन गर्म होने के बाद इसमें शैलो फ्राई करने के लिए जितना ऑयल लगता है उतना डाल लीजिए ऑयल। ऑयल को गर्म होने देंगे मीडियम फ्लेम पे रख के। ये ऑयल गर्म हो गया है, अब इसमें शामी डाल देंगे। देख के सावधानी से शामी को डाल लीजिए, जितने आते हैं उतने डाल लीजिए। अब ये शामी को लो टू मीडियम फ्लेम पे रख के दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे। एक साइड अच्छा सा कलर चेंज होने के बाद दूसरे साइड पलट देंगे। इसी तरह दूसरे साइड भी दो से तीन मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे रख के अच्छा सा कलर चेंज होने तक गोल्डन ब्राउन शामी को शैलो फ्राई कर लेंगे। देखो ये अब अच्छा सा कलर चेंज हो गई ही दोनों साइड्स भी। मैं एक प्लेट में निकाल दूंगी। अब इसी तरह बाकी के शामियाँ भी बना लेंगे। बनके तैयार हो गई ही अंडा आलू शामी।
कैबेजी वड़ा बनाना शुरू करेंगे।
एक कप यहाँ पे मैं भिगो के रखी हुई चना दाल ले ली हूँ। चना दाल को तीन से चार घंटे के लिए धो के भिगो के रख ली हूँ।
एक कप बारीक कटी हुई कैबेज, कैबेज को इसी तरह छोटे पीस कर लीजिए। दो टेबलस्पून जितना कटी हुई धनिया पत्ता, छः से आठ कटे हुए कड़ी पत्ता, एक मीडियम साइज बारीक कटी हुई प्याज, छः से आठ पुदीने के पत्ते, तीन से चार लहसुन के खली, थोड़ा सा अदरक। यहाँ पे मैं अदरक लहसुन डाल रही हूँ, आपके पास नहीं है तो एक टीस्पून जितना अदरक लहसुन पेस्ट ऐड कर लीजिए। दो से तीन हरी मिर्च, तीखे के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं हरी मिर्च। हाफ टी स्पून ज़ीरा, एक इलायची, दो दालचीनी के पीस, तीन से चार लौंग, दो से तीन सूखी लाल मिर्च, स्वाद अनुसार नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, दो से तीन टेबलस्पून बेसन, डीप फ्राई के लिए ऑयल। चलो अब प्रोसेस देखेंगे। फर्स्ट एक मिक्सर जार ले लीजिए, उसमें ये सूखे मसाले डाल देंगे। ज़ीरा, दालचीनी, लौंग, इलायची, सूखी मिर्च, स्वाद अनुसार नमक डाल के इसको ग्राइंड कर लेंगे। ज़्यादा बारीक नहीं ग्राइंड होएगा क्योंकि थोड़े से है इंग्रेडिएंट्स। देखो इसी तरह ग्राइंड कर दी हूँ मैं। अब इसमें ऐड कर देंगे अदरक लहसुन, पुदीना, हरी मिर्च डाल के दोबारा से ग्राइंड कर लेंगे। अदरक लहसुन पेस्ट को भी डाल के कर सकते हैं, तो अदरक लहसुन डालने से फ्लेवर अच्छा सा रहेगा। हो सके तो अदरक लहसुन को ही डाल लीजिए, नहीं है तो पेस्ट ऐड कर लीजिए। अब इसमें ये भिगो के रखे हुए चना दाल ऐड कर दूंगी। एक दो टेबलस्पून जितना चना दाल बचा के रख लीजिए। अभी दोबारा से ग्राइंड कर लेंगे। ज़्यादा स्मूथ ग्राइंड नहीं कर लीजिए, इसी तरह दरदरा कर देंगे। अब अगला प्रोसेस देखेंगे। एक मिक्सिंग बाउल लेके उसमें ये ग्राइंड करके रखे हुए चना दाल मिक्सचर को ले लीजिए।
अब इसमें ऐड कर देंगे कटी हुई प्याज, बचा के रखे हुए भिगो के रखे हुए चना दाल, धनिया पत्ता, कड़ी पत्ता, कटी हुई प्याज सब ऐड कर लेंगे। इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं कीजिए। अभी ऐड कर देंगे इसमें हल्दी पाउडर डाल के अब अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। अब अच्छा सा मिक्स करने के बाद अब इसमें ऐड कर देंगे बेसन। बेसन को एक ही बार नहीं डाल लीजिए, थोड़ा थोड़ा करके डाल लेंगे। ज़रूरत पड़ने पे ये अच्छा सा बाइंडिंग होने के लिए डालेंगे बेसन को। ये और थोड़ा डाल दूंगी मैं, डाल के अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। चेक कर लेंगे वड़ा बनेगा या नहीं। अभी परफेक्ट से वड़ा बन जाएगा।
नेक्स्ट प्रोसेस देखेंगे। अब एक कढ़ाई ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। एक कढ़ाई गर्म होने के बाद इसमें ऑयल डाल देंगे डीप फ्राई के लिए। अब ऑयल को मीडियम फ्लेम पे रख के गरम करने रख देंगे, तब तक हम वड़े बना लेंगे। थोड़ा सा ऑयल ले लीजिए, हाथ को ग्रीस कर लीजिए। ये वड़े का मिक्सचर लेके इसी तरह हम वड़े बना लेंगे। फर्स्ट राउंड शेप दे दीजिए, दोबारा से इसी तरह टिक्की के जैसे बना लेंगे। ज़्यादा मोटा नहीं बना लीजिए। देखो इसी तरह थोड़े से वड़े बना लूँगी। सारे वड़े एक ही बार नहीं बना लीजिए, थोड़े बना के डीप फ्राई कर लेते रहेंगे। अब दोबारा से थोड़े वड़े बना लेंगे। मैं थोड़े वड़े बना ली हूँ, अब ये डीप फ्राई करके दिखाऊंगी। ऑयल भी एक साइड गर्म हो गया है। अब फर्स्ट एक वड़ा डाल दूंगी मैं। वड़े सारे एक ही बार नहीं डालना है, क्योंकि ऑयल में डालने के बाद कुछ टाइम वड़े टूट जाते हैं, क्योंकि बाइंडिंग सही न, तरीके से नहीं होगा तो ये वड़े टूटते हैं। इसलिए फर्स्ट एक बार चेक कर लेंगे, फर्स्ट एक वड़ा डाल के, उसके बाद ही हम दोबारा से वड़े डाल के डीप फ्राई कर लेंगे। ये वड़े ऑयल में डालने के बाद टूटने लगेंगे तो और थोड़ा आप बेसन ऐड करके मिक्स करके वड़ों को बना लीजिए। ये तो वड़ा परफेक्ट बन गया है, आप देख सकते हैं बिल्कुल नहीं टूटा है। तो अब मैं बना के रखे हुए वड़ों को डाल दूंगी एक एक करके। जितने आते हैं ऑयल में वड़ों को एक एक करके डाल लीजिए। अब ये डालने के बाद मीडियम टू लो फ्लेम पे रख के ये वड़ों को गोल्डन ब्राउन कलर आने तक अच्छा सा डीप फ्राई कलर कर लेंगे पलटते हुए बीच बीच में। लो टू मीडियम फ्लेम पे रख के ही डीप फ्राई कर लेंगे, नहीं तो हाई फ्लेम पे रख के करेंगे तो ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रहेंगे, तो इस बात की ध्यान रख लीजिए। ये फर्स्ट हम जो डाले हुए वड़ा तो अच्छा सा कलर चेंज हो गया है तो मैं निकाल दूंगी। इसी तरह ये बाकी के वड़े भी डीप फ्राई कर लेंगे। ये भी अच्छा सा कलर चेंज हो गई है, ये भी निकाल दूंगी मैं वड़ों को।
आलू प्याज के पकोड़े बनाना शुरू करेंगे।
यहाँ पे मैं एक बड़ा आलू ले ली हूँ, कच्चा आलू, दो मीडियम साइज कटे हुए प्याज, प्याज को इसी तरह काट कर लीजिए। थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता, तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च। आप तीखा ज़्यादा पसंद करेंगे तो हरी मिर्ची अपने हिसाब से ले सकते हैं, कम ज़्यादा करके। हाफ टी स्पून ग्रेट किया हुआ अदरक, तीन से चार टेबल स्पून बेसन, बेसन आटा है, एक टेबल स्पून राइस फ्लोर, चावल का आटा है, स्वाद अनुसार नमक, एक पिंच अजवाइन, ये ऑप्शनली है, आप नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं, डालने से टेस्ट अच्छा लगेगा। वन बाई फोर्थ टी स्पून हल्दी, डीप फ्राई के लिए ऑयल। अब चलो प्रोसेस शुरू करेंगे। फर्स्ट आलू को अच्छा सा क्लीन करके ये पील निकाल देंगे। देखो मैं पील निकाल दी हूँ। अभी आलू को ग्रेट कर लेंगे, कद्दूकस कर लेंगे। देखो ये वाला जो मोटा हिस्सा है उससे ही हम ग्रेट कर लेंगे। इसी तरह एक मिक्सिंग बाउल ले लेंगे, इसमें ग्रेट करके रखे हुए कच्चे आलू को ऐड कर देंगे। कटी हुई प्याज, कटी हुई धनिया पत्ता, कटी हुई हरी मिर्च, ग्रेट किया हुआ अदरक, हल्दी पाउडर, अजवाइन, राइस फ्लोर, चावल का आटा डाल देंगे। ये स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे। नमक अपने हिसाब से डाल लीजिए, मैं थोड़ा कम ही डालती हूँ। अब इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा बेसन। बेसन को एक ही बार नहीं डालना है, ज़रूरत पड़ने पर यूज़ कर लेंगे। मैं यहाँ पे एक टेबलस्पून जितना डाली हूँ। अब अच्छा सा मिक्स कर देंगे। पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि आलू में ही स्टार्च रहता है पानी थोड़ा, इसलिए पानी का यूज़ नहीं करना है। अब मैं थोड़ा और ये बेसन ऐड कर लूँगी, ज़रूरत पड़ने पर थोड़ा थोड़ा करके। ये पूरा ऐड कर रही हूँ, तीन टेबलस्पून जितना है। देखो इसी तरह रहना है मिक्सचर पकोड़े का। ढक के रख देंगे, तब तक ऑयल गरम कर देंगे। एक पैन लेके गैस को ऑन करके ऑयल डाल देंगे। ये ऑयल गरम होने देंगे मीडियम फ्लेम पे रख के। ऑयल गरम हो गया है, अब पकोड़े डाल लेंगे। पकोड़े ज़्यादा बड़े नहीं डालना है, छोटे छोटे करके ही डाल लीजिए, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रहेंगे। इसी तरह पकोड़े डाल देंगे, जितना ऑयल में आते हैं उतना पकोड़े डाल देंगे। अब गैस को मीडियम लो फ्लेम पे रख के डीप फ्राई कर लेंगे, चलाते हुए, ये पूरे पलटते हुए बीच बीच में अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। देखो ये पकोड़े अच्छा सा कलर चेंज हो गए ही, प्लेट में निकाल देंगे पकौड़ों को। इस बात के ध्यान रखिए, गैस के फ्लेम को हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं रखना है, लो मीडियम फ्लेम पे रख के ही डीप फ्राई कर लेंगे। इसी तरह बाकी के पूरे पकोड़े भी बना लेंगे।
बहुत ही जल्दी बनते हैं पकौड़े और बहुत ही टेस्टी बनते हैं, आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। मैं पूरे पकोड़े बना दी हूँ। अब इसको केचप के साथ सर्व कर देंगे।
कैसे लगे फ्रेंड्स आज के ये चार तरीके के रेसिपीज़? आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। रेसिपीज़ अच्छे लगे तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। कैसे लगे कि मुझे कमेंट कीजिए। मेरे चैनल को अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.